नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं ANIL MOHAN ji द्वारा लिखा गया DEVRaj CHAUHAN SERIES का एक और मज़ेदार उपन्यास JAWALAMUKHI
पार्ट फाइव।
तुम, लोटन सिंह ने गहरी निगाहों से उसे देखा। थापर में तुम ज़्यादा ही दिलचस्पी ले रहे हो। वह भी उसी कोशिश में था जिसमें मैं लगने जा रहा हूँ। देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा, जाहिर है कि इस मामले में उसे बातें मुझसे ज़्यादा ही मालूम होंगी। और फिर कैदखाने में वह जानबूझकर पहुंचा ताकि वहां से खजाने तक जाने का रास्ता मालूम कर सके, परंतु वह बाहर नहीं निकल सका और ना ही तुम उसकी कोई खबर ले सके। कम से कम मालूम तो हो कि वह कहाँ तक पहुंचा है। लोटन सिंह ने समझने वाले भाव से सिर हिलाया। बात तो तुम्हारी ठीक है, लेकिन मालूम कैसे होगा? वह तो कैद खाने में है और वहां तक किसी बाहरी व्यक्ति का पहुंच पाना संभव नहीं। लोटन सिंह ने कहा, मैं देखूंगा कि इस बारे में क्या किया जा सकता है। वैसे भी थापर यह बात किसी के सामने जाहिर नहीं करेगा कि वह किस फिराक में है, क्योंकि उसे अच्छी तरह मालूम है कि खुमान सिंह को उसके विचार पता चलते ही वह उसे शूट कर देगा। तुम इस बारे में मत सोचो कि थापर से मैं मिलने पर क्या बात करूंगा। लोटन सिंह कंधे उचकाकर रह गया। थापर का हुलिया बताओ। वह पैंतीस चालीस बरस के बीच का सांवले रंग का आदमी है, छोटे छोटे घुंघराले बाल हैं। उसका हुलिया जानने के बाद तुम उसे देखते ही पहचान लोगे, लोटन सिंह ने बताया। अब यह बताओ कि कैद खाने से फरार कैसे हुआ जा सकता है? वहां से फरार नहीं हुआ जा सकता। आज तक बड़े से बड़ा तीस मार खां भी फरार नहीं हो सका। जिसने भी ऐसा करने की चेष्टा की उसे गोली से उड़ा दिया गया। हर जगह से निकलने का एक न एक रास्ता होता है लोटन सिंह, होता होगा। इस कैदखाने से निकलने का रास्ता अवश्य होगा, हर हाल में होगा। अगर है तो मैं नहीं जानता, लोटन सिंह ने स्पष्ट कहा। तुमने तो अच्छा फंसा दिया, जगमोहन गहरी सांस लेकर बोला। अब ना तो मंगोलिया से जाने के लायक रहे और ना ही रहने के। दौलत का लालच हमें जाने नहीं देगा। यह सोचो, अगर कामयाब हो गए तो फिर किसी भी चीज की कमी नहीं होगी। लोटन सिंह उठते हुए कह उठा, मैं अब चलता हूँ, अजगर खान से सावधान रहना। उसके बाद लोटन सिंह इजाजत लेकर चला गया। यह तो मामला बुरी तरह फंस गया, जगमोहन बोला। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगाकर कश लिया। जगमोहन ने पुनः कहा, अब तक जो हालात सामने आए हैं उसके हिसाब से तो खुमान सिंह के सिर का एक बाल उखाड़ना भी आसान काम नहीं। फिर हम उसके खजाने के बराबर के माल को कैसे हथिया सकते हैं, जबकि उसके बारे में सिर्फ खुमान सिंह ही जानता है और एक तरह से यहाँ खुमान सिंह की ही चलती है। उससे दुश्मनी लेकर कैसे सलामत रहा जा सकता है मंगोलिया में?
इसमें कोई शक नहीं कि हालात वास्तव में खतरनाक हैं। देवराज चौहान ने सिर हिलाया। खुमान सिंह के कैदखाने के नीचे माल है कहीं, लोटन सिंह का कहना है। खुमान सिंह कोई बच्चा तो है नहीं कि माल की सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम न कर रखा हो। भरपूर सुरक्षा का इंतजाम कर रखा होगा कि कोई मक्खी भी वहां न पहुंच सके। उसकी सावधानी का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि चौबीसों घंटे उसके साथ वाले लोटन सिंह जैसे आदमी भी खजाने के बारे में कोई खास आभास नहीं पा सके, जबकि वह इसी फिराक में है। और तो और खुमान सिंह ने अपनी बेटी गजाला को भी खजाने के बारे में कुछ नहीं बताया, जबकि वह जानती अवश्य होगी कि उसके बाप के पास अथाह दौलत रूपी खजाना है। ऐसे हालात में हम कैसे उसके माल तक पहुंचेंगे? यह कोई इतना आसान या बच्चों का खेल नहीं है। और फिर गड़बड़ होने पर यहाँ कहीं भागने की भी जगह नहीं है। सिर्फ छह किलोमीटर के दायरे में फैला है मंगोलिया। अगर किसी को तलाश करके पकड़ना हो तो एक घंटे के भीतर यह काम निपटाया जा सकता है। उसके बाद दूर दूर तक रेगिस्तान है। कोई भागे भी तो मंगोलिया के अभ्यस्त शिकारी रेगिस्तान में उसे फौरन दबोच लेंगे। देवराज चौहान सोच भरे अंदाज में सिगरेट की कश लेता रहा। लोटन सिंह ने हमें बहुत ही खतरनाक काम में डाल दिया है। काम खतरे से भरा है, पूरा करना बेहद कठिन है। छोड़ा इसलिए नहीं जा सकता क्योंकि बहुत ही मोटे माल का मामला है, यानी कि इधर कुआं और उधर खाई, न छोड़ा जा सके न निगला जा सके। जगमोहन ने गंभीर स्वर में कहा, हमें इस मामले में अटकाकर लोटन सिंह खुद खिसक गया। उसकी अपनी मजबूरी है। मजबूरी न होती तो वह खुलकर खजाने तक पहुंचने की चेष्टा करता, हमें या थापर जैसे आदमी को इस काम के लिए ना बुलाता। देवराज चौहान बोला, जिस काम के लिए लोटन सिंह ने हमें बुलाया था उसने वह पूरा कर दिया। खुमान सिंह के माल के बारे में मोटी मोटी जानकारी हमें दे दी। आगे हम जाने या हमारा काम, जरूरत पड़ने पर छिपकर वह हमारी सहायता करता रहेगा। लोटन सिंह की बातों से जाहिर होता है कि इस मामले में वह ज्यादा दखल नहीं देगा। बोला तो यह सब उसकी मजबूरी के तहत आता है। अब करना क्या है? जगमोहन गंभीर था। माल हाथ आने से ज्यादा तो मुझे जान जाने के चांसेस नजर आ रहे हैं। खुमान सिंह के खिलाफ खड़े होने का मतलब है पूरे मंगोलिया के खिलाफ खड़े होना, यहाँ के बच्चे बच्चे को अपना दुश्मन बनाना। तब हर कोई हमें शूट करने के लिए हमें तलाश कर रहा होगा और हमारे भागने और छिपने की भी जगह नहीं होगी। देवराज चौहान उठा और टहलने लगा, फिर ठिठका।
इस बारे में हम जो भी कदम उठाएंगे सोच समझकर उठाएंगे, जल्दबाजी करना ठीक नहीं। देवराज चौहान ने विचार भरे स्वर में कहा, अभी सोचने का वक्त तो, मैं कच्चा खेल नहीं खेलना चाहता। जगमोहन ने कुछ नहीं कहा। वह देवराज चौहान को देखता रह गया। बहुत डेंजर मामले में उन्होंने अपनी टांग फंसा दी थी। सबसे खतरनाक बात तो यह थी कि मामला बिगड़ने पर कहीं छिपने या भागने की जगह नहीं थी। तब हर हाल में मौत निश्चित थी और खुमान सिंह का माल हथियाने के चक्कर में कहीं न कहीं तो मामला बिगड़ना ही था। अगले दिन सुबह देवराज चौहान और जगमोहन नहा धोकर तैयार हुए और घोड़ों पर सवार होकर बाजार की तरफ निकल गए। रोजमर्रा की भांति लोगों का आना जाना लगा था। वह दोनों अजगर खान के आदमियों के वारों की तरफ से सावधान थे। उन दोनों के बीच कोई खास बात नहीं हुई थी। दोनों के दिमाग खुमान सिंह और उसके खजाने की तरफ थे। वह कोई मुनासिब रास्ता निकालने की सोच रहे थे कि इस काम को कैसे अंजाम दिया जाए। एक रेस्टोरेंट के सामने उन्होंने घोड़े रोके, लगामों को स्टैंड पर बांधा और भीतर प्रवेश कर गए। भीतर चंद लोग नाश्ता करने में व्यस्त थे। उन्होंने भी एक टेबल संभाली और वेटर को नाश्ते के ऑर्डर के साथ साथ कीमत अदा की। वेटर वहां से चला गया। अगर हम सावधानी बरतें तो इस मामले को निपटाया जा सकता है। देवराज चौहान का स्वर धीमा था। कौन सा मामला? खुमान सिंह वाला। कैसे? जगमोहन ने असमंजस से उसे देखा। खुमान सिंह की बेटी गजाला से मेरी जान पहचान हो चुकी है, उसके सहारे आगे बढ़ा जा सकता है। तुम भूल गए लोटन सिंह ने क्या कहा था? जगमोहन ने धीमे स्वर में कहा। उसने कहा था उसकी बातों पर मत जाना, वह अपने बाप से भी ज्यादा खतरनाक है। अवश्य होगी, लेकिन हमें अपना काम पूरा करने के लिए किसी का सहारा तो लेना ही होगा। गजाला को तुम बेवकूफ समझने की कोशिश नहीं, मैं गजाला को कम नहीं आंक रहा, लेकिन मेरे सामने गजाला ही है जिसके सहारे आगे बढ़ा जा सकता है, वरना हम खुमान सिंह की हद में कदम भी नहीं रख सकेंगे कभी। बात तो काफी हद तक सही है, लेकिन इसमें कभी भी काफी बड़ा खतरा पैदा हो सकता है। गजाला को किसी भी कदम पर शक हो गया तो वह हमें छोड़ने वाली नहीं, उसी समय सारा हिसाब चुकता कर देगी। जब ऐसा वक्त आएगा तो देख लेंगे, देवराज चौहान ने सोच भरे स्वर में कहा। जगमोहन ने कुछ नहीं कहा। मैं गजाला और खुमान सिंह को देखूंगा और तुम अजगर खान के मामले को निपटाना। ठीक है, अजगर खान को चैन की सांस मत लेने देना, छोटे छोटे झटके उसे देते रहना। ऐसा ही करूंगा। तभी उनकी बगल वाली टेबल पर दो आदमी आ बैठे। वे खतरनाक लड़ाके लग रहे थे। कमर पर होल्स्टर लटके थे। वेटर को बुलाकर नाश्ते का ऑर्डर और पेमेंट दी।
वेटर उन्हें नाश्ता सर्व कर गया। दोनों नाश्ते में व्यस्त हो गए। तभी उनके कानों में उन दोनों की बातें पड़ने लगी। अजीब सी खबर सुनने को मिल रही है, एक ने कहा। क्या? आज जोधा सिंह आ रहा है मंगोलिया में। इसमें अजीब बात क्या है? जोधा सिंह मंगोलिया कभी कभार आता ही है। आता तो है, परंतु इस बार अपनी बेटी नगीना के बुलावे पर आ रहा है। सुना है नगीना के मना करने पर भी अजगर खान के आदमियों ने उसके रेस्टोरेंट में शूटिंग की। नगीना के इनकार की भी परवाह नहीं की। और एक बार की तो नगीना गोली का शिकार होते होते बची। देवराज चौहान ने वक्त पर उसे बचा लिया, नहीं तो वह जिंदा नहीं बचती। देवराज चौहान वही ना जो अजगर खान से टकरा बैठा है? दूसरे ने कहा। हाँ वही, बहुत खतरनाक आदमी है, अजगर खान को नचा कर रख दिया है। कल रात देवराज चौहान और उसके साथी ने अजगर खान के जुआ घर के सारे आदमियों को गोली से उड़ा दिया। बहुत ही हौसला बुलंदी के कारनामे कर रहा है यह देवराज चौहान। जोधा सिंह को खबर कैसे दी? नगीना ने कल रात ही अपना आदमी जोधा सिंह के पास रवाना कर दिया था। आज दोपहर तक जोधा सिंह मंगोलिया अवश्य पहुंच जाएगा। फिर अजगर खान की खैर नहीं। बात तो ठीक है, लेकिन इन दिनों अजगर खान की ताकत भी कम नहीं। उधर जोधा सिंह कई सालों से अकेला ही किनारे जा बैठा हुआ है, उसका कोई साथी नहीं। फिर भी शेर शेर ही होता है, कभी बूढ़ा नहीं होता। मुझे पूरा विश्वास है आज भी जोधा सिंह जब सड़क पर निकलेगा तो पहले जैसा ही कहर बरपाएगा। अजगर खान कितना ही ताकतवर क्यों ना हो गया हो, जोधा सिंह के सामने खड़ा नहीं हो पाएगा। यकीन के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता। यह मत भूलो, जोधा सिंह अकेला है और अजगर खान का पूरा ग्रुप है। बाजी किसके हाथ लगेगी कहा नहीं जा सकता। वैसे पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी ने जोधा सिंह से पंगा लिया है। अजगर खान ने अवश्य यह सोचा होगा कि जोधा सिंह मुद्दत से लड़ाई झगड़े छोड़ चुका है और अब उसमें दम नहीं रहा और खुद अजगर खान खासी ताकत रखता है, इसलिए उसने जोधा सिंह से टकराने का साहस किया। जो भी हो, अजगर खान जोधा सिंह का मुकाबला नहीं कर सकेगा। तुम भूल रहे हो, यह वही जोधा सिंह है जिससे खुमान सिंह भी ठीक तरह पेश आता है। जोधा सिंह बरसों तक खुमान सिंह का साथी बना रहा। खुमान सिंह को हमेशा जोधा सिंह की ताकत पर अटूट विश्वास रहा, जो कि खरा उतरा। देवराज चौहान और जगमोहन की आंखें मिली। अब तुम्हारा काम तो और भी आसान हो गया, देवराज चौहान ने धीमे स्वर में कहा। तुम्हारा मतलब कि अब जोधा सिंह और अजगर खान का ध्यान हमारी तरफ से हट जाएगा? जगमोहन की आवाज भी धीमी थी। हाँ, देवराज चौहान मुस्कुराया। यही बात मैं कहना चाहता था। इनकी बातों से स्पष्ट है कि जोधा सिंह और खुमान सिंह में खासी वाकिफियत है।
देवराज चौहान ने सिर हिला दिया। मंगोलिया में जोधा सिंह के व्यक्तित्व के बारे में जो सुनने में आया है, उससे ज़ाहिर होता है कि वह बहुत खतरनाक है। लोग उसके सामने पढ़ना नहीं चाहते। जोधा सिंह अच्छा लड़ाका होगा। यह सब तो आने वाले दिनों में ज़ाहिर हो जाएगा। देखते जाओ, तुम्हें जोधा सिंह और अजगर खान से संबंधित खबरों पर ध्यान देना है और उसी हिसाब से काम करना है। ठीक है, और तुम? मैं गजाला के माध्यम से खुमान सिंह की जगह में प्रवेश करने की चेष्टा करूँगा। जगमोहन गहरी सांस लेकर रह गया। लोटन सिंह ने बुरा फंसाया। साले की गर्दन मुर्गी की तरह न मरोड़ी तो मुझे कहना। मुर्गी की बात बाद में करना, पहले अपने काम को निपटाओ। नाश्ता समाप्त करके दोनों उठ खड़े हुए, रेस्टोरेंट से बाहर आ गए। अगर ज़रूरत महसूस करो तो वक्त आने पर अजगर खान के खिलाफ ज्वाला की सहायता ले लेना। जो भी करना सोच समझ कर करना। देखूँगा, वैसे ज्वाला से बात करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि एक तरफ़ मैं होऊँगा तो दूसरी तरफ़ जोधा सिंह। अजगर खान को सांस लेने की फुर्सत ही कहाँ होगी? कहते हुए जगमोहन के चेहरे पर व्यंग से भरी मुस्कान फैलती चली गई। वैसे अब कहाँ जाना है? हमारे काम बंट गए हैं और हमें अपने अपने काम पर लग जाना चाहिए। सही कह रहे हो, कहते हुए जगमोहन उछलकर घोड़े पर जा बैठा। जा रहे हो? देवराज चौहान मुस्कुराया। हाँ, अजगर के जितने दांत तोड़ दिए जाएँ उतना ही बेहतर। देवराज चौहान ने मुस्कुराकर सिर हिलाया। जगमोहन ने घोड़े को ऐड मारी तो घोड़ा धीरे धीरे आगे बढ़ गया। उसने लगाम को खास झटका दिया तो वह तेज गति के साथ दौड़ने लगा। देवराज चौहान ने उसके घोड़े से निगाहें हटाई और सिर पर मौजूद फेल्ट कैप को ठीक किया और एक ही छलांग में घोड़े पर सवार हो गया। फिर सिगरेट सुलगाने के पश्चात कश लिया और लगाम पकड़कर घोड़े को ऐड मारी। घोड़ा धीरे धीरे आगे बढ़ने लगा। जब तक सिगरेट समाप्त नहीं हुई, घोड़ा मध्यम गति से चलता रहा और सिगरेट समाप्त होने पर उसने लगाम को झटका दिया तो इशारा पाकर घोड़ा तेज़ी से दौड़ पड़ा। बीस मिनट के बाद जब वह मकान पर पहुँचा तो उसकी आँखें सिकुड़कर छोटी हो गई। मकान के बाहर घोड़ा बंधा था, मुख्य द्वार खुला था। कौन हो सकता है? शायद गजाला। देवराज चौहान ने घोड़ा रोका और भीतर की तरफ़ बढ़ गया। दरवाजे के भीतर कदम रखते ही उसके कदम ठिठक गए। सामने ही कुर्सी पर ज्वाला बैठा था। उसे देखते ही ज्वाला मुस्कुराया। ज़्यादा देर तुम्हारा इंतज़ार करने का मेरा इरादा नहीं था। सोच रहा था तुमसे मुलाकात नहीं हो सकेगी। मेरा भी अभी वापस आने का इरादा नहीं था। देवराज चौहान आगे बढ़ा और कुर्सी पर बैठ गया। बस इत्तेफाक ही समझो कि आ गया। कैसे आना हुआ?
कोई खास काम नहीं था, यूं ही मिलने आ गया। तुम अकेले घूमते हो, जबकि अजगर खान तुम्हारा दुश्मन है। उसके आदमी तुम्हें कहीं भी घेर सकते हैं। तुम ठीक कहते हो, लेकिन मैं कहीं भी अकेला बहुत कम जाता हूँ, जबकि मैं अपना जाना गुप्त रखना चाहता हूँ। जैसे कि अब खतरा तो उठाना ही पड़ता है। अगर मैं यहाँ तक अपने आदमी लेकर आता तो सबको मालूम हो जाता कि तुम कहाँ हो। बात अजगर खान तक भी पहुंच ही जाती। तो क्या तुम्हारे आदमियों में अजगर खान के आदमी हैं? हैं तो नहीं, परंतु हो भी सकते हैं, क्या भरोसा। ज्वाला मुस्कुराया। स्पष्ट बात थी। देवराज चौहान ने इस बारे में फिर कोई बात नहीं की। कल रात तुमने कमाल कर दिया, ज्वाला ने कहा। अजगर खान के जुआ घर की बात कर रहे हो? देवराज चौहान बोला। हाँ, तुम और तुम्हारे साथी ने जिस तेजी के साथ वहां अजगर खान के आदमियों को शूट किया और निकल आए, वह काबिले तारीफ रहा। ज्वाला के चेहरे पर गंभीरता थी। यह सब करना जरूरी था। अजगर खान को समझाना चाहता हूँ कि मेरे मामले में सिर्फ उसकी नहीं चलने वाली। वह कुछ कर सकता है तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ। तुम अगर मेरे साथ मिल जाओ, मेरी ताकत का, मेरे आदमियों का भी इस्तेमाल करो, तो अजगर खान का मामला बहुत जल्दी और आसानी से निपटाया जा सकता है। अभी मुझे किसी की सहायता की जरूरत नहीं। अब जरूरत पड़ेगी तो तुम्हारी सहायता अवश्य लूंगा। क्या तुम अजगर खान के मामले में मेरी सहायता करोगे या हर मेरे मामले में? मैं तुम्हारे हर मामले में तुम्हारी सहायता करूंगा। क्यों? यह मेहरबानी मुझ पर क्यों? जरूरी नहीं कि कारण बताया जाए। ज्वाला का स्वर पहले की ही तरह गंभीर था। कुछ बातों का कारण जानना जरूरी हो जाता है। तुमने, ज्वाला ने धीमे स्वर में कहा, नगीना की जान बचाई थी। तो? देवराज चौहान ने न समझने वाली निगाहों से उसे देखा। वह मेरी भतीजी है। भतीजी? हाँ, तुम जोधा सिंह के भाई हो? देवराज चौहान वास्तव में चौंक पड़ा था। हाँ, जोधा सिंह का भाई हूं मैं, परंतु मेरे और जोधा सिंह के विचार नहीं मिलते। हम आपस में बैठते बात करते हैं, लेकिन एक दूसरे के काम में दखल नहीं देते। नगीना से मेरे संबंध अच्छे हैं। उसने मुझे बताया था कि तुमने कैसे उसकी जान बचाई। जिसने मेरी भतीजी को मरने से बचाया हो, उसके काम आना मेरा फर्ज है। ज्वाला सिंह इतना एहसान फरामोश नहीं कि किसी का किया भूल जाए। उस समय उस बेगुनाह की जान बचाना जरूरी था। हमारे झगड़े में वह खामखा क्यों मरे?
जो भी हो, यह सच है कि तुमने नगीना की जान बचाई। देवराज चौहान ने कुछ नहीं कहा। क्या सोच रहे हो? यही कि अब तुम्हें अजगर खान के आदमियों की या अजगर खान की चिंता करने की ज़रूरत नहीं। क्यों? अजगर खान के आदमी दो बार उसके रेस्टोरेंट में शूटिंग के इरादे से घुस चुके हैं। एक बार तो वहाँ फायरिंग हुई, परंतु कल रात दूसरी बार फायरिंग होते होते रह गई। नगीना के मना करने पर भी अजगर खान के आदमी नहीं माने। तो सुना है कि जोधा सिंह को बुलाने के लिए नगीना ने कल रात ही आदमी रवाना कर दिया था और आज दोपहर तक जोधा सिंह मंगोलिया आ जाएगा। ओह, ज्वाला के होठों से गहरी सांस निकल गई। फिर तो अजगर खान का बुरा वक्त आ गया। कैसे? अजगर खान के पास आदमियों की फौज है और जोधा सिंह अकेला। ज्वाला एकाएक ठठाकर हंस पड़ा। जिस जोधा सिंह ने ऐसे न जाने कितने अजगर खान समूचे ही निगल लिए हों, उसके लिए यह अजगर खान क्या अहमियत रखेगा? जोधा सिंह जब रिवॉल्वर हाथ में लेता है तो फिर उसके सामने कोई टिका नहीं रह सकता। अगर वास्तव में जोधा सिंह अजगर खान की दादागिरी से उखड़ कर आ रहा है तो समझो गया अजगर खान। मंगोलिया की धरती से अजगर खान का नामो निशान मिट जाएगा, कहते हुए जवाला उठ खड़ा हुआ। अच्छी खबर सुनाई तुमने, अब यहाँ रुकने का मन नहीं, फिर आऊंगा। उसके बाद ज्वाला वहां रुका नहीं, बाहर निकलता चला गया। देवराज चौहान खुली खिड़की पर जा खड़ा हुआ। सामने ही खुमान सिंह का महलनुमा बंगला नजर आ रहा था और उसके कुछ दूर से रेगिस्तान शुरू हो जाता था, जो कि अब सूर्य की किरणों से चमक रहा था। दिन के बारह बजने जा रहे थे। देवराज चौहान की निगाहें बंगले पर ही टिकी रही। करीब आधे घंटे के बाद बंगले की पहली मंजिल के एक कमरे की खुली खिड़की से गजाला का खूबसूरत चेहरा चमका। वह भी इसी तरफ देख रही थी। फिर गजाला ने हाथ उठाकर हवा में हिलाया। जवाब में देवराज चौहान ने भी हाथ हिलाया। उसके बाद गजाला खिड़की से गायब हो गई। देवराज चौहान भी खिड़की से हटा और कुर्सी पर बैठने के पश्चात सिगरेट सुलगाकर कश लेने लगा। करीब पंद्रह मिनट बाद उसके कानों में घोड़े की टापों की आवाज़ पड़ी। उन टापों की आवाज़ को सुनते ही देवराज चौहान के होठों पर अजीब सी मुस्कान बिखर गई। वह खुले दरवाजे को देखने लगा। गजाला आ रही थी। दो मिनट बाद ही वह खुले दरवाजे से भीतर आई। देवराज चौहान को महसूस हुआ कि आज वह कल से ज़्यादा हसीन लग रही है। हेलो, वह खिलखिलाई। हेलो, गजाला आगे बढ़कर कुर्सी पर बैठते हुए बोली, आज घर पर ही हो, कहीं बाहर नहीं गए?
गया था, लेकिन मन नहीं लगा, वापस आ गया। यहाँ ऐसी कोई भी जगह नहीं जहाँ दो चार घंटे बिताए जा सके। देवराज चौहान ने गहरी सांस लेकर कहा, बस यही कमी है यहाँ। गजाला मुस्कुराकर बोली, तुम जब बोर हो जाती हो तो क्या करती हो? देवराज चौहान उससे खुलता हुआ बोला, करना क्या है, किताबें पढ़ लेती हूँ, मंगोलिया की सैर पर निकल जाती हूँ या फिर कैद खाने में चली जाती हूँ, वक्त बीत जाता है। गजाला मुस्कुराई, और जब ज़्यादा बोर होने लगती हूँ तो कहीं दूर घूमने निकल जाती हूँ, हिंदुस्तान में या फिर हिंदुस्तान से बाहर। देवराज चौहान ने सिर हिलाया, फिर कह उठा, कैद खाने में क्या है? कैदी। गजाला हंसी, कैसा है कैद खाना? बहुत ही अच्छा, कोई भी आज तक वहां से फरार नहीं हो सका। गजाला गर्व से बोली। अच्छा? देवराज चौहान ने हैरानी जाहिर की। हाँ, वह कैद खाना है ही ऐसा। कहाँ है कैद खाना? गजाला की निगाह खिड़की से दिखाई दे रहे बंगले की तरफ उठी। बंगले के पीछे। मैं देख सकता हूँ? तुम? गजाला ने उसकी आंखों में झांका। हाँ, मैं देखना चाहता हूँ कैद खाने को। देखूं तो सही, तुम किस कैद खाने की तारीफ कर रही हो? यानी कि मेरी बात की सत्यता जांचना चाहते हो? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, यूं ही कैद खाने को देखने की दिलचस्पी जाग उठी है। लेकिन बाहर के किसी भी आदमी को कैद खाना नहीं दिखाया जाता। यहाँ तक कि बंगले में काम करने वाले पापा के करीबी खास आदमी भी कैद खाने की तरफ नहीं जा सकते। जिसका ताल्लुक कैद खाने से है, सिर्फ वही वहां जा सकता है। देवराज चौहान अपने चेहरे पर मायूसी के भाव ले आया। मैंने तो सोचा था तुम मुझे कैद खाना दिखा दोगी, यूं ही उत्सुकतावश मैं यहाँ का कैद खाना देखना चाहता था। कहने के साथ ही देवराज चौहान ने सिगरेट का कश लिया। गजाला ने कोई जवाब नहीं दिया। तुम चाहो तो मुझे कैद खाना नहीं दिखा सकती, तुम्हें तो पूरा अधिकार होगा। मैं कुछ भी करूं, मुझे किसी भी तरह की रोक नहीं। गजाला ने सिर हिलाया। तो फिर दिखा दो, मुझे अच्छा लगेगा कि। ठीक है, गजाला उसकी बात काटकर कह उठी, मैं तुम्हें कैद खाना दिखा दूंगी। देवराज चौहान चेहरे पर मुस्कुराहट ले आया। शुक्रिया, जाने क्यों मुझे आशा थी कि तुम मेरा कहना टालोगी नहीं। तो चलें कैद खाना देखने? अभी नहीं, गजाला उठ खड़ी हुई। इस समय मुझे थोड़ा सा काम है, दो बजे बंगले के फाटक पर आ जाना। तुम मिलोगी? तुम पहुंच जाना, आगे का काम मेरा है। गजाला ने मुस्कुराकर कहा और पलटकर बाहर निकल गई। कुछ देर बाद घोड़े की टापों की आवाज गूंजी और दूर होती चली गई।
देवराज चौहान उसी मुद्रा में बैठा रहा। चेहरे पर गहरी सोच के भाव उभर आए थे। आंखें सिकुड़ कर छोटी हो गई थी। गजाला की आंखों में उसने चालाकी की झलक देखी थी, जिसका मतलब वह लाख सोचने पर भी नहीं समझ पाया था। जोधा सिंह के सिर पर फेल्ट कैप था। ब्राउन कलर के मोटे कपड़े की कमीज पैंट पहन रखी थी। पेट तक कमीज के बटन खुले थे। कमर में होल्स्टर बंधा था, जिसके दोनों तरफ दाएं बाएं रिवॉल्वरें रखने की जगह थी और वहां भरे हुए रिवॉल्वर मौजूद थे। पाँव में लॉन्ग शू थे जो कि पिंडलियों तक आ रहे थे। इस समय वह खतरनाक लड़ाका नजर आ रहा था। उसका स्याह चेहरा चट्टान की मानिंद सख्त हो रहा था। होंठ भिचे हुए थे। आंखों में जैसे अंगारे बरस रहे थे। मौत का दूसरा रूप लग रहा था जोधा सिंह। उसके एक हाथ में सिगरेट थी और दूसरे हाथ में बियर का गिलास, जिससे वह छोटे छोटे घूंट भर रहा था। सामने नगीना खड़ी थी, शांत, निश्चल। वे दोनों इस समय रेस्टोरेंट के ऊपर मौजूद घर पर थे। नगीना ने जो कहना था कह चुकी थी और सुनने के बाद जोधा सिंह ने एक शब्द भी नहीं कहा था। बियर के घूंट बराबर लेता रहा, अलबत्ता आंखों में वहशी भाव झलकने लगे थे। पापा, कुछ देर बाद नगीना ने ही खामोशी को तोड़ा। अजगर खान अब हद से गुजरता जा रहा है। मेरे ख्याल में तो वह मंगोलिया में अपनी मनमानी करके यह दिखाना चाहता है कि वह सबसे ज्यादा ताकतवर है। जोधा सिंह ने सिगरेट का कश लेने के बाद बियर का घूंट भरा। अगर देवराज मुझे न बचाता तो शायद गोली मुझे लग जानी थी। अजगर खान के आदमियों ने इतना भी ध्यान नहीं रखा कि उनकी चलाई गोली मुझे भी लग सकती है। जोधा सिंह ने एक ही सांस में बियर का गिलास खाली कर दिया। पिछले सात सालों में आप मंगोलिया से बाहर रह रहे हैं और इन सात सालों के दरमियान कभी किसी ने मेरी या रेस्टोरेंट की तरफ बुरी नज़रों से देखने का साहस नहीं किया। इस रेस्टोरेंट में आज तक फायरिंग नहीं हुई क्योंकि यह जोधा सिंह का रेस्टोरेंट है। नगीना शांत स्वर में कह रही थी। सबको मालूम है कि इस रेस्टोरेंट में शूटिंग करने का क्या मतलब है। इस पर भी अजगर खान अपनी बदमाशी दिखा गया। गोलियां चली अलग बात है, बल्कि उनकी गोलियों की जद में मैं भी आ गई। जोधा सिंह ने होठ भींचकर सुलगती सिगरेट बियर के गिलास में डाल दी। चचा आए थे, नगीना ने पुनः कहा। ज्वाला? जोधा सिंह के होठ खुले। हाँ, वह रेस्टोरेंट में हुई बात को लेकर अजगर खान को सबक सिखाना चाहते थे। चचा सब कुछ कर गुजरने को तैयार थे अजगर खान को लेकर, लेकिन मैंने रोक दिया। चचा को बताया कि मैंने आपको बुला भेजा है, जो ठीक समझेंगे आकर पापा ही करेंगे। नगीना ने गंभीर स्वर में कहा।
जोधा सिंह ने कुछ नहीं कहा। अब क्या करेंगे आप पापा? सब कुछ करूंगा, जोधा सिंह ने सर्द लहजे में कहा। सवाल यह नहीं है कि अजगर खान क्या कर चुका है, सवाल यह है कि मंगोलिया वाले जान चुके होंगे कि अजगर खान ने जोधा सिंह के रेस्टोरेंट में जाकर फायरिंग की, और अगर इसका जवाब अजगर खान को ना दिया गया तो कल को कोई दूसरा ऐसा करेगा। वह समझ जाएंगे कि जोधा सिंह अब पहले वाला जोधा सिंह नहीं रहा। और अब मुझे पूरे मंगोलिया को समझाना है कि जोधा सिंह हमेशा जोधा सिंह ही रहेगा। अब आया हूं तो ऐसा इंतजाम करूंगा कि भविष्य में सब ठीक रहेगा। अपना ख्याल रखना पापा। एकाएक नगीना का स्वर भर्रा उठा। नगीना बेटी, जोधा सिंह के होठों पर पहली बार सख्त मुस्कुराहट उभरी। कितनी बड़ी बड़ी मौतों के तूफान से गुजरा हूं, जब आज तक मुझे कुछ नहीं हुआ तो भला आज क्या होगा। एक बात हमेशा के लिए अपने दिमाग में रख ले कि जोधा सिंह सिर्फ अपनी मौत मरेगा, किसी की गोली से नहीं मरेगा। भगवान करे ऐसा ही हो, नगीना भर्राए स्वर में कह उठी। जोधा सिंह बिना कुछ कहे आगे बढ़ा। सीढ़ियों से नीचे उतरकर रेस्टोरेंट में आया और बाहर निकलता चला गया। सामने ही घोड़ा खड़ा था। रकाब में जूता फंसाया और उछलकर उसकी पीठ पर जा बैठा। उसने सर्द निगाहें चारों तरफ घुमाई, फिर लगाम थाम कर उसे झटका दिया। सरपट भागते घोड़े की लगाम खींचते ही घोड़े की गति धीमी होती चली गई और फिर वह रुकता चला गया। जोधा सिंह का चेहरा चट्टान की भांति सख्त हुआ पड़ा था। सामने से पांच घुड़सवार आ रहे थे। पांचों खतरनाक दरिंदे लग रहे थे। हथियारों से लैस थे वे। जोधा सिंह को देखते ही उन्होंने भी घोड़ों को रोक लिया था। जोधा सिंह पांचों को अंगारों भरी निगाहों से देखता रहा। उन पांचों ने जोधा सिंह को देखा, फिर आपस में एक दूसरे को। जोधा सिंह ने लगाम को हल्का सा झटका दिया। घोड़ा आगे बढ़ा और उनसे करीब दस गज पहले ही आकर रुक गया। अजगर खान कहाँ है? जोधा सिंह के होठों से गुर्राहट निकली। अपने ठिकाने पर। ठिकाना नया है या पुराना वाला? जोधा सिंह को जवाब नहीं मिला। अगले ही पल होल्स्टर से रिवॉल्वर निकलकर जोधा सिंह के हाथ में आई। ट्रिगर दबा और रिवॉल्वर वापस होल्स्टर में। उससे बात करने वाले के चेहरे के चीथड़े उड़ गए। अन्य चारों के हाथ फौरन होल्स्टरों की तरफ बढ़े। जोधा सिंह ने घायल शेर जैसी निगाहों से चारों को चेतावनी भरी निगाहों से देखा। चारों के हाथ होल्स्टर में पड़ी रिवॉल्वरों पर ही टिके रह गए। रिवॉल्वरें निकाली नहीं। उनकी आंखों में खौफ की हल्की सी परछाइयां नाच उठी थी। जोधा सिंह को न पहचानने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था और वह जानते थे जब जोधा सिंह की आंख उन पर है तो वह उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। उनके कुछ करने से पहले ही जोधा सिंह उन्हें उड़ा देगा।
अजगर खान कौन से ठिकाने पर है? जोधा सिंह ने अपना सवाल पुनः दोहराया। ठिकाना पहले वाला ही है या फिर नया बना लिया है? जवाब मुझे एक ही बार में मिलना चाहिए। पुराना वाला ही ठिकाना है, जवाब मिला। अपने हाथ होल्स्टर से दूर करो, जोधा सिंह ने पूर्वता लहजे में कहा। चारों के हाथ होल्स्टरों से हट गए। तभी एक साथ तीन फायर हुए। जाने कब जोधा सिंह की रिवॉल्वर निकलकर उसके हाथ में आई और कब वापस होल्स्टर में समा गई। तीन घोड़े खाली हो चुके थे। तीनों के सिरों में गोलियां लगी थी और अब वे नीचे मृत अवस्था में पड़े थे। घोड़े पर बैठे पांचवें और अंतिम सवार के चेहरे पर मौत का भय नाचने लगा था। आंखों में खौफ की परछाइयां तूफान की तरह उठ बैठ रही थी। उसे मौत ही मौत नजर आ रही थी। रह रहकर वह सूखे होठों पर जुबान फेरे जा रहा था। उसकी आंखों में याचना के भाव थे। जाकर अपने आका अजगर खान से कह, जोधा सिंह आ रहा है। जोधा सिंह के होठों से गुर्राहट निकली। यह शब्द सुनते ही पांचवें सवार की जान में जान आई। कहीं ऐसा न हो कि तू बाद में पहुंचे और मैं वहां पहले पहुंच जाऊं। मैं जल्दी पहुंच जाऊंगा, आठ दस मिनट में, उसने कांपते स्वर में कहा। जोधा सिंह का इशारा पाते ही पांचवें ने जल्दी से घोड़े के लगाम को झटका दिया। घोड़ा टांगे ऊपर करके हिनहिनाया, फिर लगाम के इशारों पर घूमता हुआ पलट गया। उसके बाद वह इतनी तेजी से दौड़ा कि चंद ही पलों में ओझल होता चला गया। जोधा सिंह उसे तब तक देखता रहा जब तक कि वह निगाहों से ओझल न हो गया। फिर उसने सिगरेट सुलगाकर कश लिया, आसपास निगाहें मारी। कई लोग दूर खड़े उसे देख रहे थे। सब जानते थे जोधा सिंह को, और यह भी जानते थे कि बरसों बाद आज जोधा सिंह की रिवॉल्वर मंगोलिया में पुनः गरजी थी। इधर आओ, जोधा सिंह ने एक व्यक्ति को करीब आने का इशारा किया। वह जल्दी से जोधा सिंह के पास आया। यह, जोधा सिंह ने सड़क पर पड़ी चारों लाशों की तरफ इशारा किया। गंदगी हटा देना और चारों घोड़े मेरे रेस्टोरेंट के बाहर ले जाकर बांध देना और इन पर एक स्लिप लगा देना, ये जोधा सिंह के हैं। मैं अभी यह सब कर देता हूँ। उस व्यक्ति ने तुरंत सर हिलाया। जोधा सिंह ने जेब से दो सौ रुपये निकालकर उसकी तरफ बढ़ाए। इसकी क्या जरूरत है? जोधा सिंह ने नोटों को उसकी कमीज में ठूंसा और आगे बढ़ा दिया। जोधा सिंह ने घोड़े की गति धीमी ही रखी। वह अजगर को पूरा मौका देना चाहता था कि वह जो इंतजाम करना चाहता है कर ले। कुछ आगे जाकर उसने घोड़े को सड़क से हटाकर रेतीली पगडंडी पर डाल दिया। थोड़े थोड़े फासले पर कच्चे पक्के मकान बने हुए थे। दस मिनट उसे लगे पगडंडी तय करने में। उसके बाद सामने उसे रेगिस्तान का नज़ारा नजर आया। दूर दूर तक रेगिस्तान ही था। रेत के ऊंचे ऊंचे टीले, हवा उड़ाती धूल, धूल में चमकते रेत के कण।
जोधा सिंह ने लगाम को झटका दिया। घोड़ा मुड़ा और वहां के मकानों के साथ साथ दाईं तरफ चलने लगा। यहाँ लोगों का आगमन न के बराबर था। कोई घुड़सवार अवश्य कभी कभार वहां से गुजरता नजर आ जाता था। जो भी जोधा सिंह को देखता सतर्क हो जाता। बीस पच्चीस मिनट बाद उसने घोड़े को मोड़ा और पक्की सड़क पर आ गया और कुछ आगे जाने पर उसे करीब तीन सौ गज में बना पक्का मकान नजर आया, जो कि दो मंजिला था। यह अजगर खान का ठिकाना था। जोधा सिंह ने उस घर के गेट के बाहर घोड़े की लगाम खींच ली। लकड़ी का बड़ा सा फाटक था। वहां दो बदमाश सतर्क मुद्रा में खड़े थे, जबकि आम स्थिति में फाटक पर कोई भी नहीं होता था। दोनों को सर्द निगाहों से देखने के बाद जोधा सिंह ने घोड़े की लगाम को हल्का सा झटका दिया। घोड़ा धीरे धीरे चलता हुआ फाटक के भीतर प्रवेश करता चला गया। दोनों ने उसे रोकने या बात करने की जरा भी चेष्टा न की थी। पंद्रह गज आगे सदर द्वार पर उसने घोड़ा रोका और छलांग लगाकर नीचे उतरा। भरपूर निगाह उसने चारों तरफ मारी, कोई भी नजर नहीं आया। जोधा सिंह के होठ भिज गए। बाईं तरफ दीवार के साथ घोड़ों के खड़े होने और बैठने के लिए कोठरियां थी और उनमें अधिकतर घोड़े खड़े थे और खाने पीने में व्यस्त थे। घोड़ों की संख्या से ही जोधा सिंह लगभग अनुमान लगा चुका था कि भीतर कितने आदमी हो सकते हैं। जोधा सिंह पलटा और कठोरता से भरे कदम उठाता हुआ भीतर प्रवेश कर गया। मकान के भीतर नीचे वाले हिस्से में पूरा का पूरा हॉल था, करीब ढाई सौ गज का हॉल। बहुत ही खुली जगह थी, जो कि अजगर खान ने आदमियों के लिए खाली जगह रखी होगी, उनके रहने सोने बैठने के लिए। और पहली मंजिल पर कमरे थे, जिन्हें कि अजगर खान सिर्फ अपने इस्तेमाल में लाता था, और ऊपर चंद्राकार रूप में लकड़ी की रेलिंग थी। परंतु इस समय वहां का नज़ारा देखने वाला था। नीचे वाले हॉल में सिर्फ अजगर खान मौजूद था, लड़ाके के रूप में। उसकी सुर्खी लिए आंखें जोधा सिंह पर जा टिकी। जोधा सिंह की सख्त निगाह चारों तरफ घूमी। ऊपर रेलिंग का दृश्य देखते ही उसकी आंखें शोले बरसाने लगी। रेलिंग पर करीब बारह आदमी हाथों में हथियार लिए खड़े थे, जो कि सावधान सतर्क खूंखार नजर आ रहे थे। वे रुकने वाले नहीं लग रहे थे, अगर शुरुआत हुई तो। जोधा सिंह की सुलगती निगाह अजगर खान के चेहरे पर जा टिकी। अजगर खान जोधा सिंह की आंखों में झांक रहा था। तो तुमने मेरे लिए इंतजाम कर ही लिया अजगर खान? जोधा सिंह शब्दों को चबाकर बोला। तुम्हारे लिए नहीं, अपने लिए। वक्त का क्या भरोसा कि कब किस चीज की जरूरत पड़ जाए।
ठीक कहते हो, वक्त का कोई भरोसा नहीं, जोधा सिंह भयानक स्वर में कह उठा। अजगर खान उसे घूरता रहा। तुमने कुछ देर पहले मेरे चार आदमियों को शूट किया है जोधा सिंह। हाँ, और एक को तुम्हारे पास वापस भेज दिया था और ऊपर खड़े तुम्हारे आदमियों से लग रहा है वह काफी जल्दी तुम्हारे पास पहुंच गया था, जोधा सिंह ने पूर्वता लहजे में कहा। हाँ, पहुंच गया था। तुम्हें मेरे आदमियों को शूट नहीं करना चाहिए था। जोधा सिंह मौत से भरी हंसी हंसा। तुम्हारा विचार है कि ऊपर खड़े तुम्हारे आदमी मुझे निशाना बना लेंगे? अगर वे शुरू हुए तो कुछ न कुछ तो होगा ही। अजगर खान के होठों से फुफकार निकली। देखूंगा क्या होता है। जोधा सिंह ने दरिंदगी भरे लहजे में कहा। देखूंगा कि जोधा सिंह के लिए बनी गोली मंगोलिया में पहुंच चुकी है कि नहीं। शायद साबित हो जाए आज यह बात। दांत भींचे अजगर खान उसे देखता रहा। सुना है मंगोलिया में तुम्हारी ताकत का डंका बजने लगा है। यह सच है अजगर खान? मालूम नहीं। लोग कहते हैं अजगर खान बहुत ताकतवर हो गया है या फिर खुद को समझने लगा है। जोधा सिंह एक एक शब्द चबाकर गुर्राहट भरे लहजे में कहे जा रहा था। इतना ताकतवर कि उसमें इतना हौसला आ गया कि जोधा सिंह के घर में घुसकर गोलियां चला सके। वक्त वक्त की बात है, अजगर खान ने सिर हिलाकर कहा। मैंने अपने आदमियों को सख्त आदेश दिया था कि जैसे भी हो देवराज चौहान और जगमोहन को हर हाल में शूट करना है। अब इसे कुछ भी कह लो कि वह दोनों पहली मर्तबा तुम्हारे रेस्टोरेंट में ही मेरे आदमियों को मिले और मेरे आदेश के कारण मेरे आदमी उन्हें एक मौका भी नहीं देना चाहते थे, इसलिए वहां गोलियां चलानी पड़ी। नगीना ने उन्हें मना किया था गोलियां चलाने को। जोधा सिंह गुर्राया। किया था तो फिर भी वह नहीं रुके। जोधा सिंह का स्वर सर्द हो गया। मेरे आदेश से मजबूर थे वे, उन दोनों को हर हाल में खत्म करना था। तो तेरे आदेश को जोधा सिंह की भी परवाह नहीं रही? जो भी किया गया जानबूझकर नहीं किया गया, होते होते हो गया। होते होते तो बहुत कुछ हो जाता है, यह कोई जवाब नहीं है, जोधा सिंह ने दांत खींचकर कहा। और तुमने अपने आदमियों को यह आदेश भी दिया होगा कि देवराज चौहान और जगमोहन को शूट करते समय अगर बीच में जोधा सिंह की बेटी आ जाए तो उसे शूट कर देना। यह इत्तेफाक ही था कि तुम्हारी बेटी को गोली लगते लगते बची। बची नहीं, बल्कि उसे देवराज चौहान ने बचाया, वरना वह तो गई थी खामखा। अजगर खान कुछ नहीं बोला। मुझे जवाब दो अजगर खान, मैं यहाँ तुम्हारी खामोशी को देखने नहीं आया।
अजगर खान की निगाहें उसकी तरफ घूमी। तभी फाटक पर खड़े दोनों आदमियों में से एक ने भीतर प्रवेश किया। बाहर ज्वाला आया है, पैंतीस आदमी उसके साथ हैं। उसने सारे बंगले को इस तरह घेर लिया है जैसे वह हमला करने का इरादा रखता हो। उनके इरादे खतरनाक लग रहे हैं। अजगर खान ने आंखें सिकोड़कर जोधा सिंह को देखा। जोधा सिंह के होठों पर कड़वी मुस्कान फैल गई। तुम अच्छी तरह जानते हो अजगर खान कि बारात को साथ रखने की मेरी कभी आदत नहीं रही। तो ज्वाला अपनी मर्जी से आया है? हाँ, शायद यह सोचकर कि मैं तुम्हारे पास अकेला आ गया हूँ। अजगर खान ने उस आदमी को जाने का इशारा किया तो वह पुनः बाहर चला गया। जोधा सिंह, जो कुछ भी हुआ उसका मुझे कोई दुख या पश्चाताप नहीं है, अजगर खान कह उठा। मेरे आदमी सिर्फ मेरे आदेश का पालन कर रहे थे, बस। तुम्हारे आदेश का पालन करते करते चाहे मेरी बेटी की जान चली जाती। इस बात का जवाब मेरे पास नहीं है, और अगर ऐसा हो जाता तो मुझे बहुत अफसोस होता। जोधा सिंह का चेहरा धधक उठा। दूसरी बार तुम्हारे आदमी फिर रेस्टोरेंट में ही नहीं घुसे, बल्कि ऊपर घर तक गए। उनका इरादा फायरिंग करने का था। नगीना ने मेरा नाम लेकर उन्हें समझाया, लेकिन वे नहीं माने। हाँ, अजगर खान ने शांत किंतु सख्त स्वर में कहा, तब वह मेरे जुआ घर के सारे कर्मचारियों को शूट करके भाग रहा था और फिर तुम्हारे रेस्टोरेंट में जा घुसा। तुम्हारे आदमी तब उसके बाहर निकलने का भी इंतजार कर सकते थे। ऐसे हालात में इंतजार नहीं किया जाता जोधा सिंह। जोधा सिंह के होंठ भींच गए। हमारी बात तसल्ली बख्श नहीं हो रही अजगर खान। हमारी बात बहुत अच्छी तरह हो रही है, अजगर खान ने सपाट स्वर में कहा। जोधा सिंह के हाथों की मुट्ठियां भींच गई। भविष्य में अगर तुम्हें जरूरत पड़ी तो मेरे रेस्टोरेंट में शूटिंग करोगे? इरादा तो मेरा बिल्कुल भी नहीं है। अगर जरूरत पड़ी तो पीछे नहीं हटा जाएगा। बस, जोधा सिंह का चेहरा धधक उठा। मैं यही बात करने आया था और वह हो गई। तुम्हारी बातों से स्पष्ट जाहिर है कि तुम खुद को इस काबिल समझने लगे हो कि मुझसे टकरा सको। मैं तुम्हें पूरा मौका देता हूं कि तुम मुझे शूट करके मंगोलिया में अपनी धाक जमा सको। चलता हूं, अब अपना ध्यान रखना है। देखना यह है कि कौन पहले किसको शूट करता है। झगड़ा पैदा मत करो जोधा सिंह। झगड़ा तो उसी दिन पैदा हो गया था जब तुम्हारे आदमियों ने मेरे रेस्टोरेंट में गोलियां बरसाई थी और गोलियों की जद में मेरी बेटी आते आते रह गई थी। मैंने सोचा था कि शायद तुम्हें गलती का एहसास हो गया होगा, परंतु अब स्पष्ट हो गया कि तुम भविष्य में भी ऐसा कर सकते हो।
अब बात यहाँ पर आकर ठहर गई है कि ताकतवर कौन, जोधा सिंह या अजगर खान। फैसला हो जाएगा। हमारी जंग की शुरुआत अब से तीन मिनट बाद होगी। तब तुम्हें मेरे खिलाफ कुछ भी करने की पूरी छूट है और मुझे तुम्हारे खिलाफ। मेरे पलटते ही ऊपर से मुझ पर फायर नहीं होने चाहिए, वरना यहाँ पर तुम्हारे सहित कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। कहने के साथ ही जोधा सिंह पलटा और तेज तेज कदमों से बाहर की तरफ बढ़ गया। पीछे से कोई फायर नहीं हुआ, जबकि जोधा सिंह फायरिंग के प्रति सतर्क था। वह बाहर निकल आया।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।